नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
बुधवार 26 अक्टूबर 2022, शुभ विक्रम संवत दो हजार उन्नासी, संवत्सर का नाम नल, शाके संवत उन्नीस सौ चौवालीस, हिजरी संवत चौदह सौ चौवालीस, मुस्लिम मास रबीउल अव्वल की 29 तारीख, अयन दक्षिणायन, ऋतु हेमंत, मास कार्तिक।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि प्रतिपदा नंदा संज्ञक तिथि दोपहर बाद दो बजकर तैंतालीस मिनट तक, तदोपरांत द्वितीया भद्रा संज्ञक तिथि है। शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा में शुभ व मांगलिक कार्य शुभ नहीं होते, पर शुक्ल प्रतिपदा को देवी कार्य व नवरात्रा के लिए शुभ माना गया है। द्वितीया तिथि के सभी कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र स्वाति चरवतृण मुख संज्ञक नक्षत्र दोपहर बाद एक बजकर चौबीस मिनट तक, तदंतर विशाखा मिश्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है। स्वाति नक्षत्र में सभी मांगलिक कार्य, अलंकार, बीजादि रोपण आदि कार्य शुभ होते हैं। विशाखा नक्षत्र में पदार्थ संग्रह, औषध सेवन आदि कार्य करने चाहिए।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग प्रीति नामक नैसर्गिक शुभ योग प्रातः दस बजकर आठ मिनट तक, तदुपरांत आयुष्मान नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग कुमार योग नामक शुभ योग दोपहर बाद एक बजकर चौबीस मिनट से दोपहर बाद दो बजकर तैंतालीस मिनट तक है। करण बव नामकरण दोपहर बाद दो बजकर तैंतालीस मिनट तक, तदंतर बालव व कोलवादी करण रहेंगे।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव सूक्ष्म चंद्र दर्शन दक्षिण भारत में 45, उत्तर श्रृंगोन्नत अन्नकूट गोवर्धन पूजा गो क्रीड़ा यम द्वितीया भैया दोज मतांतरे जैन संवत दो हजार पाँच सौ उनचास प्रारंभ तथा ग्रहण वेद है।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा अंतरात सूर्योदय पूर्व प्रातः छह बजकर इकतीस मिनट तक तुला राशि में और इसके बाद वृश्चिक राशि में रहेगा। ग्रह राशि परिवर्तन बुध दोपहर बाद एक बजकर सैतालीस मिनट पर तुला राशि में प्रवेश होगा। दिशाशूल बुधवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पश्चिम दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल दोपहर 12 बजे से दोपहर बाद एक बजकर तीस मिनट तक राहु काल वेला में शुभ कार्य आरंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योग अनुसार आज स्वाति नक्षत्र में यथा आवश्यक नामकरण व हल प्रवहन के शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः नौ बजकर तेईस मिनट तक लाभ व अमृत पूर्वाहन दस बजकर सैतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट तक शुभ तथा दोपहर बाद दो बजकर अट्ठावन मिनट से सूर्यास्त तक चर व लाभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं, जो आवश्यक शुभ कार्य आरंभ के लिए अत्युत्तम है। बुधवार को अभिजीत नामक मुहूर्त शुभ कार्यों में वर्जित है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम रो, ता, ती, तू, ते, तो आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। अंतरात छह बजकर इकतीस मिनट तक जन्मे जातकों की जन्म राशि तुला व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि वृश्चिक है। तुला राशि के स्वामी शुक्र व वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल हैं। दोपहर बाद एक बजकर चौबीस मिनट तक जन्मे जातकों का जन्म रजत पाद से व इसके बाद जन्मे जातकों का जन्म ताम्रपाद से है। सामान्यतया ये जातक बहुत परिश्रमी, होशियार, बुद्धिमान, उपार्जन के अनेक स्रोत वाले व व्यवहारिक होते हैं। इनका भाग्योदय बत्तीस वर्ष की आयु के बाद ही होता है। तुला राशि वाले जातकों को उद्योग, व्यापार व नौकरी में अनुकूलता तथा यात्रा लाभदायक रहेगी।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।